नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि नेशनल SCHOLARSHIP पोर्टल पर NMMS की जो स्टूडेंट्स हैं, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं या जो रीन्यू स्टूडेंट्स हैं, उनको आपने कैसे अप्लाई करना है, उसके बारे में आज की इस वीडियो में आपको सारी जो जानकारी है वो हम प्रोवाइड करने वाले हैं। तो अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे और भी कोई अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो SCHOLARSHIP में अप्लाई करने से पहले सबसे पहले आपको इसकी जो ऑफिशियल वेब है, जो scholarships dot G O V dot in, या फिर आप गूगल पर नेशनल SCHOLARSHIP पोर्टल सर्च करके भी इसकी जो वेबसाइट है उसको ओपन कर सकते हैं। तो इसमें आपको नीचे आना है एप्लीकेंट कॉर्नर पर। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगी, जो स्टूडेंट्स है, फ्रेश स्टूडेंट और रीन्यू स्टूडेंट्स। तो अगर फ्रेश स्टूडेंट है तो आपने फ्रेश एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। तो जब आप फ्रेश एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो कुछ स्टूडेंट्स की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपने यहाँ पे फिल करनी है। तो उसके लिए स्टूडेंट्स को पहले आपने रजिस्टर करना है। तो रजिस्टर करने के लिए न्यू स्टूडेंट रजिस्टर हेयर पर आपने क्लिक कर देना है। तो इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो स्टूडेंट की फिल करनी पड़ेगी। तो स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद आपको एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपने दोनों को टिक करना है। टिक करने के बाद आपने कंटिन्यू पर कर देना है। तो यहाँ पर आपको अगर आपका आधार कार्ड है और आपका मोबाइल नंबर है तो यहाँ पर आपको ओटीपी आएगा। यहाँ पर आपने ओटीपी फिल करना है और यहाँ पर उसको वेरीफाई कर देना है। उसके बाद आपके पास जो इन्फॉर्मेशन आएगी वो आपने फिल कर देनी है, उसको फिल कर देना है और आपको एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। तो जब आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा तो आपने यहाँ पर अपना एप्लीकेशन आईडी और जो पासवर्ड है और कैप्चा कोड है इसको फिल करने के बाद लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। अगर आपको एप्लीकेशन आईडी या पासवर्ड भूल गया है तो आप यहाँ से इसको दोबारा से फॉरगेट करके प्राप्त कर सकते हैं। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगी उस स्टूडेंट की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में, लेफ्ट साइड में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यहाँ पर प्री फिल्ड इन्फॉर्मेशन है। तो प्री फिल्ड इन्फॉर्मेशन में स्टूडेंट की जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी जो आपने फिल करी होगी। तो ये स्टूडेंट मैं आपको रिन्यू की एग्जांपल दे रहा हूँ। तो अगर फ्रेश स्टूडेंट होगा तो उसको आपने यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। तो कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, तो सबसे पहले तो आपने जिस स्कीम में अप्लाई करना है वो आ जाएगी। आपको स्टेट का नाम फिल करना है, स्टूडेंट का नाम फिल करना है, जेंडर, उसकी कैटेगरी कौन सी है, mother name, Aadhaar card, email ID. उसके बाद SCHOLARSHIP कैटेगरी क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, रिलीजन क्या है, सिख हिंदू है। उसके बाद फादर नेम, एनुअल इनकम कितनी है उसकी, मोबाइल नंबर, डे SCHOLARSHIP है या हॉस्टलर है, ये सारी इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट की आपने फिल करनी है। उसके बाद आपको अकेडमिक डिटेल जो है वो आपको फिल करनी है। तो जो अकेडमिक डिटेल है उसमें आपने स्टूडेंट्स की टेंथ उसमें कौन से स्कूल से की है वो इन्फॉर्मेशन आएगी। उसके बाद प्रेजेंट क्लास कौन सी है उसकी वो आएगी, उसका रोल नंबर आएगा। तो ये सारी चीज़ें आपने यहाँ से फिल कर देनी है। उसके पिछली क्लास की कितनी परसेंटेज है वो भी आपने फिल करनी है।
उसकी क्लास स्टार्ट डेट क्या है वो आपने फिल करनी है। मोड ऑफ स्टडी क्या है, रेगुलर है, फुल टाइम है, प्रीवियस पासिंग ईयर क्या है वो फिल करना है। तो ये सारी चीज़ें फ्रेश स्टूडेंट्स के लिए है। उसके बाद कुछ बेसिक डिटेल है वो आपने जैसे मार्शल स्टेटस अनमेरिड है या मैरिड है, बैंक अकाउंट की डिटेल है वो आपने फिल करनी है। उसके बाद स्टेट, ब्लॉक, एड्रेस उसका फिल कर देना है, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड को फिल कर देना है। तो ये सारी चीज़ें आपने फिल करनी है। उसके बाद अगर आपका स्टूडेंट जो रिन्यू है उसके बाद आपने उसको अपडेट्स इंस्टीट्यूट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको इंस्टीट्यूट का नाम आएगा, आपने उसको अपडेट कर देना है। उसके बाद आपको स्टूडेंट्स का आधार कार्ड मिलेगा, यहाँ पर ऑप्शन नहीं है तो मैंने स्टूडेंट का आधार कार्ड था जो वेरीफाई कर दिया है। तो स्टूडेंट का आधार कार्ड वेरीफाई करने के लिए आपको एक ओटीपी आएगा, तो आपने उस ओटीपी को वेरीफाई कर देना है बस। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि अगर रिन्यू वाला स्टूडेंट है उसको आपने कैसे करना है। तो अप्लाई फॉर रिन्यू की ऑप्शन आ जाएगी, तो इसमें कुछ स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन पहले से ही आपको मिल जाएगी, उसका नाम, फादर नेम, उसकी कैटेगरी, क्लास कौन सी है, उसका प्रेजेंट इंस्टीट्यूट कौन सा है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से प्री फिल्ड मिल जाएगी। उसके बाद कुछ इन्फॉर्मेशन है जैसे उसकी फैमिली इनकम क्या है, उसकी ईमेल आईडी क्या है, डे स्कॉलरशिप है, प्रेजेंट क्लास ईयर क्या है वो आप यहाँ से फिल कर देंगे, फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, उसकी क्लास स्टार्ट डेट क्या है, उसके पिछली क्लास में कितनी परसेंटेज आई थी, उसका एडमिशन एनरोलमेंट नंबर क्या है, उसका एडमिशन ईयर क्या है, उसका क्लास का रोल नंबर क्या है, उसका सेक्शन क्या है। तो ये सारी चीज़ें आपने स्टूडेंट्स की फिल करनी है। अगर पहले से फिल्ड है तो ठीक है, अगर चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक स्टूडेंट का बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो डाउनलोड करना है, यहाँ से आप उसको डाउनलोड करेंगे। उसके बाद जो फॉर्म डाउनलोड होगा वहाँ पर स्टूडेंट की फ़ोटो लगेगी, प्रिंसिपल की स्टैम्प और सिग्नेचर लगेंगे और वो आपने यहाँ से अपलोड कर देना है। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आप सेव एज ड्राफ्ट कर सकते हैं। अगर सारी चीज़ें आपकी सही हैं तो आप यहाँ से फाइनल सबमिट कर देंगे, तो आपका जो स्टूडेंट का एप्लीकेशन फॉर्म है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ से चेक योर स्टेटस पे क्लिक करना है, आपका स्टेटस क्या है वो चेक कर लेना है। उसके बाद प्रिंट योर एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, तो यहाँ से आपने अपने एप्लीकेशन को प्रिंट कर लेना है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है स्टूडेंट्स को अप्लाई करने का। तो फ्रेश और रिन्यू दोनों का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आपने फ्रेश स्टूडेंट और रिन्यू स्टूडेंट्स को कैसे अप्लाई करना है। तो NMMS में अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो लगभग शुरू हो चुका है। उसको अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर ही होना है, तो वहाँ पर आप कर सकते हैं। तो इसके अलावा फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी या कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा जो भी आपको जानकारी दी गई है आपको अच्छे से पता चल गई होगी। फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे, जल्दी ही मिलेंगे आपके साथ नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।